दोस्तों सेमेस्टर एग्जाम में मराठी का पेपर इसी तरह से आने वाला है दोस्तों, बट अगर आप चाहते हो कि सर ऐसा तीन पेपर दे दो एप्लीकेशन के ऊपर जिससे हमारी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाए, तो इसके लिए टारगेट लाइक है दोस्तों वन थाउजेंड। और प्लीज नीचे कमेंट करना कि आपको बाकी कौन से सब्जेक्ट पे ऐसा सेम पेपर चाहिए जिससे आपके सेमेस्टर का बहुत ही अच्छी तैयारी हो जाए दोस्तों। बस वो तीन पेपर्स में से बस एक सॉल्व कर लो और दो पेपर्स को बस देख लो तो आपका काम हो जाएगा। अब चलते हैं दोस्तों वन बाय वन। अगर समझो आपने टू थाउजेंड लाइक कर दिया तो इसके सॉल्यूशन के साथ मिल जाएगा तीनों पेपर। तो देखो आपके ऊपर है, आपके फटाफट वीडियो को शेयर करो। अब देखो दोस्तों सबसे पहला हमारा यहाँ पे गद्य विभाग आता है जिसमें हमें सेवन मार्क्स का आपको इनडायरेक्टली आप जिसको पैसेज बोलते हो पैसेज दिखाई देगा, जहां पे ऐसे आपको देखो आकृति पूर्ण करना है, आपको ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। और इसके ऊपर भी मैं बताने वाला हूं कि आपको क्या करना है, जैसा उन्होंने डायग्राम में पूछा है वैसे ही आपको डायग्राम में चीजों को लिखना है। अब यहाँ पे आपके और भी क्वेश्चंस होंगे, पेन से लिखना है कि पेंसिल से, वो प्लीज आप नीचे कमेंट कर सकते हो। तो देखो ये जो आपको यहाँ पे परिच्छेद दिया है उसके अकॉर्डिंग ये सब क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। देखो यहाँ पे ये टू मार्क्स का है, देन यहाँ पे ये देखो थ्री मार्क्स का ये स्वमत है। एंड स्वमत के क्वेश्चंस को कैसे लिखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब देखो यहाँ पे आ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे अगर आप आओगे तो देखो सेवन मार्क्स का ये दूसरा पैसेज है, सेवन मार्क्स का ऐसा ही सेम आपको पेपर आएगा। सेवन मार्क्स का ये दूसरा पैसेज है और ये दूसरे पैसेज में भी देखो सेम उसी तरह से क्वेश्चन पूछे। हाँ, बट सेवन सेवन के बाद तीसरा आएगा दोस्तों फोर मार्क्स का। फोर मार्क्स में देखो आपको यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो यहाँ पे आपको दिया है और उसके अकॉर्डिंग इन्होंने यहाँ पे आपको क्वेश्चंस पूछे हैं दोस्तों दो मार्क्स का, और नीचे आपको टू मार्क्स का क्वेश्चन पूछा होगा। देखो ये टू मार्क्स का क्वेश्चन ये है। तो इस तरह से गद्य विभाग में सेवन सेवन फोर दिमाग में बिठा के रख लो। नेक्स्ट बारी है कि पद्य विभाग में अब कैसे क्वेश्चंस आएंगे। तो दोस्तों पहला आपको एट मार्क्स का दिखाई दे रहा है पोएम सेक्शन, जहां पे आपको देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से अच्छे से देखोगे तो यहाँ पे पोएम की चीजें दी है, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस है। अब यहाँ पे जो दूसरा पार्ट है दोस्तों आठ मार्क्स का, वेरी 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 इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये आठ मार्क्स अपनी मुट्ठी में है। अगर किसी को ये आठ मार्क्स पाना है, देखो आपको दो पोएम दिया है, देखो यहाँ पे लिखा है कि एका कविते संबंधित खाली कृति सोडवा, दो पोएम दिया है दोस्तों। देखो यहाँ पे आपको देखो प्रस्तुत कविते से कवि कवित्री, प्रस्तुत कविते का विषय, बाद में यहाँ पे देखो कोई भी दो लाइन का आपको क्या करना है अर्थ लिखना है, और बाद में यहाँ पे जो इन्होंने दिया उसका अर्थ लिखना है, एंड बाद में संदेश और आवडण्याची व न आवडण्याची कारणे ये आपको लिखना है। तो ऐसे टोटल एट मार्क्स का पार्ट है। कभी कभार यहाँ पे आपको समानार्थी शब्द भी पूछ लेते हैं। अब देखो ये दूसरा पोएम है और ये दोनों में से कोई ना कोई एक पोएम के ऊपर आपको लिखने आना चाहिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये पूरा का पूरा जो हमारा एप्रिसिएशन वाला पार्ट है, इवन स्थूल वाचन भी अभी आपको आगे बताऊंगा, इसी यूट्यूब चैनल पे इजी ट्रिक के साथ अपलोड है। जैसे आपने साइंस के वीडियो देखे कि नहीं देखे, प्लीज नीचे कमेंट करके बताना। अब देखो दोस्तों यहाँ पे उसके बाद आपको स्थूल वाचन सिक्स मार्क्स के लिए आएगा, जिसके अंदर आपको कोई भी तीन क्वेश्चंस दिए होंगे, पर आपको दो ही सॉल्व करना है। देखो पहला question question number second, question number third, but आपको कोई भी दो सॉल्व करना है थ्री थ्री मार्क्स के लिए। तो ये बहुत ही जोरदार सॉल्व करना है। अगर आपसे आंसर्स नहीं याद हो रहा है तो मेरे इजी ट्रिक के वीडियोस अपलोड है, आप उसे एक बार देख लो, आपका काम हो जाएगा। अब दोस्तों देखो यहाँ पे व्याकरण, भाई व्याकरण में आप पूरे के पूरे मार्क्स स्कोर कर सकते हो और आप में से बहुत सारे लोग मेरे वीडियोस को देख रहे हो, तो आप और भी अगर व्याकरण के ऊपर वीडियो चाहते हो तो बता दो मुझे। देखो पहले वाक्यांचे प्रकार है, ये दो मार्क्स तो आपके हाथ का मार्क्स है यार। देन इसके बाद वाक्य रूपांतर होगा। देन दोस्तों इसके बाद आप देखोगे वाक प्रचार है, यहाँ पे अर्थ लिख के वाक्य में प्रयोग करना है। देन इसके बाद दोस्तों शब्द संपत्ति चार मार्क्स का रहेगा, जिसके अंदर आपको समानार्थी, विरुद्धार्थी, शब्द समूह बदल एक शब्द, वचन कभी हो सकता है, लिंग भी आ सकता है, यहाँ पे बदला भी आ सकता है, ओळखा भी आ सकता है। लेखन नियम अनुसार यहाँ पे आपको चारों में से जो करेक्ट है वो आपको लिखना है। जैसे ये चार में से जो सबसे करेक्ट है, आप मुझे बताओ कौन सा वाला करेक्ट है, जल्दी से बताओ फास्ट। और यहाँ पे विराम चिन्ह है, विराम चिन्ह देखो आपको यहाँ पे कभी लिखने के लिए आ सकता है, या तो कभी कभार ये हो सकता है कि आपको विराम चिन्ह का नाम लिखने के लिए आएगा। और इसी तरह से देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे बताना है। देन दोस्तों इसके बाद आपको उपयोजित लेखन, जो आपको पत्र लेखन सबसे पहले दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, पत्र लेखन में दो तरह के पत्र हैं। अब ये दोनों तरह के पत्र हैं। सबसे पहले कि पत्र के साथ दोस्तों सारांश ऑप्शन में है। देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे कीवा लिखा है, और ये दोनों पत्र में से दोनों पत्र में से एक ही लिखना है। तो सबसे पहले पत्र लेखन कभी भी आपको दोनों पत्र नहीं अटेम्प्ट करना है, कोई एक। अब देखो तीन तरह के आपके पत्र हमेशा तीन तरह से ही आ सकते हैं, उससे बाहर पत्र नहीं रहेंगे। पहला पत्र या तो विनंती पत्र दिखेगा, या तो मांगनी दिखेगा, या तो अभिनंदन। और ये तीनों में से आपको प्रैक्टिस कौन सा करके जाना है, मांगनी और विनंती पत्र। और अभिनंदन वाले पत्र को भी आप अटेम्प्ट मत करना। जैसे यहाँ पे अभिनंदन है और ये क्या है दोस्तों, ये आप मांगनी पत्र है तो मांगनी। और मांगनी में आपको साहित्य से, क्रीड़ा साहित्य से रिलेटेड है तो आपको उसके सामान की लिस्ट भी बनानी पड़ेगी। और क्रीड़ा साहित्य हो सकता है, प्लांट से रिलेटेड हो सकता है, बुक्स से रिलेटेड हो सकता है, ऐसी तीन चार चीजें, औषधि से रिलेटेड हो सकता है, इसी पे आता है। अब देखो दोस्तों इसके आगे सारांश आपको अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है। अब देखो दोस्तों खालील कोणत्याही दोन कृती सोडवा। देखो दस मार्क्स के लिए है, टोटल तीन क्वेश्चंस दिखाई दे रहे, जाहिरात है, बातमी है, कथा है, इसमें से कोई भी दो सॉल्व करना है। आप कौन सा सॉल्व करने वाले हो बताओ। मेरे हेल्प से जाओगे तो जाहिरात तो कंपलसरी करना चाहिए, बातमी और कथा लेखन दोनों बेस्ट है। अगर आपको कभी जैसे अभी देखो ये पुढील अपूर्ण कथा पूर्ण करा, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, तो आप बातमी अटेम्प्ट कर लो। सबके रूल्स बोर्ड के अकॉर्डिंग क्या क्या है सब चीजें मैंने बताई है। Then next one, last one, very very important, eight marks के लिए दोस्तों यहाँ पे आपका लेखन कौशल्य आ रहा है एट मार्क्स। एट मार्क्स मतलब आपको वन एंड हाफ पेज लिखना है। और दोस्तों यहाँ पे भी मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि आपको कौन सा वाला लिखना चाहिए। जैसे यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको तीनों तीन चीजें दी गई है, और ये तीन चीजों पे आपको क्या करना है दोस्तों, ऐसी चीजें लिखो जिसके बारे में आपको ज्यादा पता है।
अब देखो यहाँ पे आत्मकथन अगर कभी आया तो वो आप मत करो, जैसे ये फर्स्ट वाला है और लास्ट वाला है, तो ये फर्स्ट एंड लास्ट वाले में से अगर आप दोनों में से कोई एक अटेम्प्ट कर दोगे तो चलेगा, और एक ही अटेम्प्ट करना है, इसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चन मत अटेम्प्ट करने आना। और इस तरह से आपका मैंने पूरा का पूरा पेपर पैटर्न बहुत ही अच्छे तरीके से समझा दिया और उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पेपर पैटर्न आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया। अब नेक्स्ट आप चाहते हो कौन सा पेपर पैटर्न एक्सप्लेन करूँ तो मुझे बता सकते हो, जल्दी मैं वो भी एक्सप्लेन कर दूंगा। जय हिंद दोस्तों।